इस फेस्टिव सीज़न को अपने स्पेशल वंस के लिए और भी स्पेशल बनाएं ये चॉकलेट घर पर बना के। ये हैंडमेड चॉकलेट बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस लगती है, साथ के साथ बहुत आसान है इसे बनाना। इस वीडियो में मैं बताऊंगी आपको चॉकलेट बनाना तीन तरीके से बहुत ही आसानी से। अगर आप सोच रहे हैं चॉकलेट का बिज़नेस स्टार्ट करने की तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। मैं आपको बताऊंगी कैसे एक चॉकलेट के बिज़नेस को प्रॉफिटेबली आप रन कर सकते हैं। स्क्रैच से आपको बताऊंगी कि कौन सी चॉकलेट आपको सिलेक्ट करनी चाहिए और कितना मार्जिन आपको सेट करना चाहिए। तो चलिए देखते हैं चॉकलेट बनाने की ये आसान सी रेसिपी। चॉकलेट बनाते हुए सबसे पहली चीज़ जो आपको ध्यान में रखनी है वो ये है कि आपको कंपाउंड बार लेनी है, ना कि चॉकलेट बार। ऐसा इसलिए कि चॉकलेट बनाना बहुत आसान हो जाता है कंपाउंड बार से, उसे मेल्ट करना आसान है, उसके साथ वर्क करना बहुत आसान है। डार्क कंपाउंड जो है 500 ग्राम का पैकेट है ये और 150 रुपीज़ का है। ये जो मिल्क कंपाउंड बार है ये भी 500 ग्राम की है और ये 200 रुपीज़ की है। ये कंपाउंड बार्स ना बहुत ही टेस्टी होती हैं, मन करता है इसे ऐसे ही खा लो, पर नहीं, हम थोड़ा वेट करेंगे ना, चॉकलेट बना के खाएंगे और ज़्यादा मज़ा आएगा। तो हर एक पैकेट में ये चार बार्स होती हैं 125 ग्राम ईच। तो आज की चॉकलेट बनाने में मैं टू इज़ टू वन की रेशियो यूज़ कर रही हूँ, यानी कि दो डार्क कंपाउंड बार्स और एक मिल्क कंपाउंड बार। आप वाइस वर्सा भी कर सकते हैं और इक्वल रेशियो भी ले सकते हैं। जो बाकी बची बार्स है ना उसे उसी पैकेट में दोबारा डाल देंगे और इसे अच्छे से पैक कर देंगे ताकि मॉइस्चर ना आए और इसे फ्रिज में रख देंगे। जब हमें इसे यूज़ करना होगा तो हम इसे निकालेंगे और यूज़ करेंगे। ध्यान रखिएगा चॉकलेट के साथ काम करते वक्त आपको ध्यान देना है कि आपके जो हाथ हैं वो वेट ना हो और मॉइस्चर ना आए। क्लाइंट वर्क कर रहे हैं तो और ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, आप हाथ में ग्लव्स पहन सकते हैं। वेट होने की वजह से ना चॉकलेट बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है, तो इसलिए ध्यान देना है ग्लव्स पहन के बनाएं और टेम्परेचर जो है वो कूल टेम्परेचर में बनाएं, एसी में बनाएं तो ज़्यादा अच्छी चॉकलेट बनेगी आपकी। मिल्क कंपाउंड मैंने एक ही बार ली है 125 ग्राम की और बाकी बार्स मैंने उसी पैकेट में डाल के फ्रिज में रख दी है बिल्कुल सेफली। अब इन कंपाउंड बार्स को हमें कट करना है छोटे-छोटे पीसेस में। फिनिशिंग की ज़रूरत नहीं है, आप जैसे आड़ा तिरछा जैसे मर्जी से कट कर सकते हैं। अगर आप चॉकलेट का बिज़नेस करना चाहते हैं तो इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखिएगा, एक एक चीज़ मैंने डिटेल में शेयर की है इस वीडियो में। अब इन सारे पीसेस को या तो स्टील के किसी बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे या फिर किसी कांच के बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे और डबल बॉयलर प्रोसीजर के थ्रू हम इस चॉकलेट को मेल्ट करेंगे। हम डायरेक्टली हीट नहीं करेंगे इसे गैस पे, हम इसे डबल बॉयलर के थ्रू मेल्ट करेंगे। मैं समझाती हूँ क्या है ये डबल बॉयलर प्रोसीजर आगे। एक पैन लेना है और उसमें डालना है पानी।
इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर बॉईल आने देना है। जैसे ही बॉईल आ जाए फ्लेम को लो कर देंगे। अब जो बाउल हमने लिया था जिसमें हमने चॉकलेट चंक्स डाली थी कंपाउंड बार्स को पीसेस करके, वो इसमें इस तरीके से रखना है ताकि वो पानी को टच ना करे और इसे कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है ताकि ये प्रॉपरली हीट से मेल्ट हो। डायरेक्ट फ्लेम पे हम इसलिए नहीं रखते, नहीं तो चॉकलेट जल सकती है, इसलिए हमें इसे लो फ्लेम पर हीट से मेल्ट करना है। चॉकलेट मेल्ट करने के लिए एक और आसान तरीका है, आप इसे माइक्रोवेव में भी मेल्ट कर सकते हैं। थर्टी सेकेंड्स के लिए माइक्रोवेव सेट कीजिए, मेल्ट कीजिए, फिर इसे स्टर कीजिए, फिर दोबारा थर्टी सेकेंड्स के लिए कीजिए। ऐसे कर करके आप चॉकलेट आसानी से मेल्ट कर सकते हैं। चॉकलेट मेल्ट करने के दोनों ही आसान तरीके हैं, बहुत ही आसानी से इसमें चॉकलेट मेल्ट हो जाती है। बस एक बात का ध्यान रखना है, जब आप डबल बॉयलर प्रोसीजर फॉलो कर रहे हो तो जो पानी है इसमें ना आए, मॉइस्चर आने से ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगी चॉकलेट। बिल्कुल लो फ्लेम पर इस कंपाउंड को मेल्ट करना है और इसे स्टर करते रहना है। साइड बाय साइड हम जो ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड करने हैं वो ले लेते हैं। टू टेबल स्पून मैंने बादाम लिया है, वन टेबल स्पून काजू और वन टेबल स्पून ही हमने लिया है वॉलनट। अब ये सारे ड्राई फ्रूट्स को हम ना छोटे-छोटे पीसेस में चॉप कर लेते हैं। अगर आपके पास ड्राई फ्रूट चॉपर है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही आसानी हो जाएगी चॉप करने में। अब ना ये चॉप किए हुए ड्राई फ्रूट्स को ना एक पैन में लो फ्लेम पर बिल्कुल ज़रा से घी के साथ रोस्ट करना है। कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है एक मिनट के लिए। लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे कंटिन्यूसली स्टर करते हुए रोस्ट करेंगे और जैसे ही आप देखेंगे कलर चेंज होना शुरू हो गया है, लाइट गोल्डन सा हो गया है, तो फ्लेम को ऑफ कर देंगे। साइड बाय साइड जो हम चॉकलेट मेल्ट कर रहे थे, देख सकते हैं आप प्रॉपर मेल्ट हो चुकी है, इसमें कोई चंक्स नहीं रह गए हैं कंपाउंड के। तो इस टाइम पे हम इसमें ऐड कर देंगे सारे जो ड्राई फ्रूट्स हमने रोस्ट किए हैं, प्रॉपर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दो चॉकलेट हमने यहाँ कवर कर ली हैं, एक हो गई प्लेन चॉकलेट। जब हम इस कंपाउंड को मेल्ट करने के बाद एज it is इसे फ्रीज़ कर देते हैं, जमा देते हैं, वो आगे तरीका मैं आपको समझाऊंगी। दूसरी, हम जो, जो ड्राई फ्रूट्स रोस्ट कर चुके हैं उसे मिक्स करके अच्छे से फिर हम इसे सेट करेंगे। तो दो चॉकलेट कवर हो चुकी हैं, तीसरी के लिए अभी हम वीडियो आगे देखेंगे फिर सीखेंगे। इसे मोल्ड में ट्रांसफ़र करने से पहले ना इसे अच्छे से ठंडा करना है, इस तरीके से ठंडा करना है ताकि ये रूम टेम्परेचर पे आ जाए। कंपाउंड एक बार मेल्ट होने के बाद ना जल्दी से जमता नहीं है, ये बहुत अच्छी खासियत है, इसके साथ वर्क करना इसलिए आसान हो जाता है। थोड़ा सा ठंडा करने के बाद ना इस तरीके के मोल्ड्स ले लेने हैं, जिस भी टाइप के डिज़ाइन के, ये प्लास्टिक मोल्ड्स हैं, ऐसे सिलिकॉन मोल्ड्स भी आते हैं। और जो आपकी ट्रेज़ वगैरह है, जैसे ये बिस्किट में आती है, केक्स में आती है, इस तरीके की ट्रेज़ भी आप ले सकते हैं।
अब एक एक चम्मच जो है ना इसमें मोल्ड्स में फिल करते जाएंगे इस तरीके से, ताकि ये पूरे अच्छे से मोल्ड्स कवर हो जाएं पर बाहर ना निकले। चॉकलेट बनाने के इस प्रोसीजर को अगर आप सही तरीके से फॉलो करते हैं ना तो आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है चॉकलेट बनाते हुए, और खाने में तो और भी ज़्यादा मज़ा आएगा। चॉकलेट मोल्ड को अच्छे तरीके से फिल करने के बाद जो एक्स्ट्रा चॉकलेट है उसे मैं रिमूव कर दूंगी हाथ से या किसी टिश्यू पेपर से, ताकि ये पूरा अच्छे से क्लीन हो जाए। जो ये चॉकलेट मोल्ड है इसे अच्छे से डैप कर देंगे ताकि चॉकलेट जो है एकसार हो जाए और जो भी बबल्स हों अंदर वो सारे हट जाएं। ऐसे ही अलग अलग डिफरेंट शेप एंड साइजेस में ये प्लास्टिक मोल्ड्स आते हैं, जो भी आपको पसंद हो आप ले सकते हैं। इसे भी उसी तरीके से फिल करना है, एक एक चम्मच चॉकलेट इसमें ऐड करनी है, फिर इसे डैप करना है। ये जो भी मोल्ड्स मैं यहाँ पे ले रही हूँ ना, इसको ऑयलिंग ग्रीसिंग करने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको क्या करना है, इसे फिल करना है और फ्रीज़र में पाँच मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देना है, फ्रिज में, फ्रीज़र में नहीं। तो तैयार है हमारी चॉकलेट्स। तीसरी टाइप की चॉकलेट के लिए भी आपको कंपाउंड को मेल्ट करना है डबल बॉयलर प्रोसीजर से। फिर उसके बाद चॉकलेट ऐड करनी है, एक ड्राई फ्रूट रखना है, उसके बाद फिर उसको कंसील करना है चॉकलेट से। ऐसे ही सारा प्रोसीजर रिपीट करना है। चॉकलेट डालनी है, फिर उसके बाद ड्राई फ्रूट रखना है, फिर उसको चॉकलेट से कंसील करना है। टैप करना है ताकि जो भी एयर बबल्स हों वो निकल जाएं और चॉकलेट एक साथ हो जाए। पाँच मिनट फ्रिज में सेट करने के बाद चॉकलेट कुछ इस तरीके से दिखेंगी। सारी चॉकलेट्स रेडी हैं हमारी। डीमोल्ड करने का तरीका भी बहुत ही आसान है, कोई मेहनत मशक्क़त नहीं करनी। प्लास्टिक मोल्ड्स को उल्टा करना है और एक एक शेप पे दोनों थंब से हल्के हाथ से प्रेस करना है और ये प्रोसीजर कंटिन्यू करना है। रेडी है हमारी बढ़िया सी घर में बनी हुई Homemade चॉकलेट्स।
तो अब मैं ये कॉस्टिंग आपको समझाऊंगी। तीन बार से हमारी फोर्टी चॉकलेट्स रेडी हो गई हैं। ओवरऑल कॉस्टिंग समझते हैं, दो पैकेट लिए थे 500 ग्राम के। अगर हम सारी की सारी चॉकलेट बना लें तो मतलब थाउजेंड ग्राम की, तो 350 की कॉस्टिंग आई। तो टोटल चॉकलेट्स जो बनेंगी वो 100 से 120 पीसेस बनेंगी। अभी 100 पीसेस मान लेते हैं तो 350 डिवाइडेड बाय 100, 3.5 रुपीज़ के एक पीस की कॉस्टिंग पड़ेगी आपको। अगर आप सेलिंग पर्पज़ के लिए बना रहे हैं ना तो पैकेजिंग करना तो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये रैपिंग पेपर्स आते हैं ऑनलाइन, आपको ईजिली मिल जाएंगे, मैं लिंक शेयर कर दूंगी। इसमें बड़ी शीट भी आती है, ये एट बाई एट की शीट मैंने अपने आप कटिंग कर ली है। एक चॉकलेट को रैप करने के लिए एट बाई एट सेंटीमीटर काफ़ी है। ऐसे शीट्स कट करने के बाद अब मैं बताऊंगी आपको कैसे इसको रैप करना है। एक चॉकलेट इस शीट पे रखनी है उल्टी, फिर रैपिंग पेपर को एक साइड से हल्के हल्के हाथ से फोल्ड करना है ताकि कोई इसके अंदर रिंकल्स ना आए। पेपर फोल्ड करना है, हल्के हाथ से प्रेस करना है, फिर उसके बाद सेम प्रोसीजर फॉलो करना है ताकि पूरी चॉकलेट अच्छे से रैप हो जाए। फोल्ड एंड प्रेस, यही प्रोसीजर कंटिन्यू करना है। तो अभी हमने कितनी चॉकलेट की कॉस्टिंग लगाई थी? 3.5। उसके अंदर हम पैकेजिंग की कॉस्ट ऐड करेंगे, ड्राई फ्रूट की कॉस्ट ऐड करेंगे, तो एक चॉकलेट जो है अराउंड फाइव टू सेवन रुपीज़ की आपको पड़ेगी। चॉकलेट रैपिंग पेपर आपको ऑनलाइन आसानी से मिल जाएंगे। मैं कुछ लिंक्स नीचे प्रोवाइड कर रही हूँ, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। जो एक्स्ट्रा पेपर बच जाए ना, उसे ऐसे इस तरीके से फोल्ड कर देना है या फिर इसे कट कर देना है। रेडी है हमारी चॉकलेट। ऐसे ही बाकी सारी चॉकलेट्स को भी हम इसी रैपिंग पेपर में फोल्ड कर लेंगे। और आजकल तो Homemade चॉकलेट्स बहुत ही ट्रेंड में है, तो आप इसे आसानी से 25 से 35 रुपीज़ में सेल कर सकते हैं एक पीस। मैं कुछ लिंक शेयर कर रही हूँ Amazon पे कि Homemade चॉकलेट्स कितने की सेल की जाती हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगती हैं और दिखने में बहुत ही सुंदर होती हैं और सेल करना भी इसे बहुत आसान है। पूरी वीडियो को बहुत ध्यान से सुनिएगा, हर चीज़ मैंने इसमें शेयर की है, कौन सी चॉकलेट कंपाउंड हमें लेनी है, क्या कॉस्टिंग सेट करनी है, कैसे इसे मेल्ट करना है, कैसे इसे सेट करना है, कौन सा रैपिंग पेपर लेना है, कॉस्टिंग क्या रहेगी, सेलिंग कॉस्ट क्या सेट करनी है। तो ए टू जेड मैंने सब इसमें डिटेल में बताया है। फिर भी कोई क्वेरी हो तो आप इसमें कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। तो इस त्यौहार रिश्तों में घोलिए मिठास Homemade चॉकलेट्स के साथ। बिजनेस के लिए भी है ये रेसिपी दमदार, तो ज़रूर ट्राई करें। मैं मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया टेस्टी डिलिशियस recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care. Don't forget to like, share and subscribe.